इस वीडियो में दी हुई जानकारी इंटरनेट से ली गई है। हम इस वीडियो में किसी भी दवाई का प्रचार नहीं करते। किसी भी दवाई को इस्तेमाल करने से पहले एक बार डॉक्टर से ज़रूर सलाह लें। अगर आप इस वीडियो को देखकर किसी दवा का उपयोग करते हैं और आपको कोई साइड इफेक्ट होता है तो उसमें हमारी कोई जिम्मेदारी नहीं होगी। Ultraketo Cream एंटीफंगल्स नामक दवाओं के समूह से संबंधित है। इसका इस्तेमाल त्वचा के फंगल इन्फेक्शन के इलाज के लिए किया जाता है। यह ऐसे फंगस को मारकर काम करता है जो एथलीट फुट, छाले और दाद जैसे संक्रमण का कारण बनता है। Ultraketo Cream का इस्तेमाल आपके डॉक्टर द्वारा बताई गई खुराक और अवधि के अनुसार किया जाना चाहिए। इससे अधिकतम लाभ पाने के लिए इस दवा का इस्तेमाल नियमित रूप से किया जाना चाहिए। ज़रूरत से ज़्यादा इस्तेमाल न करें, इससे आपकी स्थिति जल्दी ठीक नहीं होगी और इससे केवल साइड इफ़ेक्ट बढ़ सकते हैं। डॉट डॉक्टर द्वारा निर्धारित अवधि से अधिक समय तक दवा का इस्तेमाल न करें और अगर इलाज के दो से चार सप्ताह के बाद भी आपकी स्थिति में सुधार नहीं होता है तो डॉक्टर को बताएं। अगर आपको एथलीट फुट की बीमारी है तो अपने मोजे या टाइट्स को अच्छी तरह धोएं और अगर संभव हो तो अपने जूते को रोजाना बदलें। इस दवा के सबसे सामान्य साइड इफ़ेक्ट में उपयोग वाली जगह पर रिएक्शन जैसे यानी कि जलन, परेशानी, खुजली, लाल होना, त्वचा में छाले पड़ना या फटना, रुखापन होना शामिल हैं। कभी कभी इसके कारण आपके बालों में पतलापन आ सकता है। ये आमतौर पर गंभीर नहीं होते हैं, लेकिन अगर आपको लगता है कि आपको गंभीर एलर्जिक रिएक्शन हो सकता है तो आपको अपने डॉक्टर से संपर्क करना चाहिए। इसके लक्षणों में रैशेज, होंठ, गले या चेहरे की सूजन, निगलने या सांस लेने में कठिनाई शामिल हैं। अगर ऐसा होता है तो आपातकालीन सहायता प्राप्त करें। आंखों के संपर्क में ना आने दें। सीधे आंखों में चले जाने पर अपनी आंखों को पानी से धो लें और मेडिकल सहायता तुरंत प्राप्त करें। ऐसी संभावना नहीं है कि मुंह या इंजेक्शन से ली जाने वाली अन्य दवाएं इस दवा के काम करने के तरीके पर असर डालेंगी, लेकिन अगर आपने हाल ही में किसी अन्य क्रीम का इस्तेमाल किया है जिसमें स्टेरॉइड था या अगर आपको किसी अन्य एंटीफंगल दवा से एलर्जी हुई थी तो अपने डॉक्टर को यह बात बताएं। गर्भवती या स्तनपान करवा रही महिलाओं के लिए यह क्रीम का इस्तेमाल केवल तब किया जाना चाहिए जब इसकी स्पष्ट रूप से ज़रूरत हो। वीडियो को पूरा देखने के लिए धन्यवाद। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें और साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल आइकॉन पर क्लिक करें और ऑल नोटिफिकेशन को क्लिक करें। धन्यवाद।